नमस्कार दोस्तों, पेनी स्टॉक के सीरीज में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज हम लोग जो ये स्क्रीन देख रहे हैं ना, स्क्रीन में ऑलमोस्ट अस्सी हज़ार का एक पोर्टफोलियो मुझे स्क्रीनशॉट आया और इस पे बताया गया कि सर इसमें एक बार आप एनालिसिस करके बताइए कि करना क्या चाहिए। तो दोस्तों मुझे ऐसा लगा कि इस स्क्रीनशॉट जो आया है और इसमें जितने भी स्टॉक हैं, ऑलमोस्ट मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं हमें भी इस स्क्रीनशॉट से सीखना चाहिए और इस पोर्टफोलियो से कहीं ना कहीं कुछ सीखना चाहिए और इसमें कुछ ऐसे स्टॉक हमें मिल जाएंगे जो एक मल्टीबैगर स्टॉक साबित हो सकते हैं। तो ऑलमोस्ट इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट तेरह होल्डिंग है और तेरह होल्डिंग में एक बार हम लोग ट्राई करेंगे कि फटाफट एक बार फंडामेंटल देखेंगे और देखने की कोशिश करते हैं कि हाँ क्या इसमें कौन सा ऐसा स्टॉक है जो हमें जो है आ, मतलब फंडामेंटल स्ट्रांग कंपनी ऐसा जो हमें मिल जाए और जो एक अच्छा खासा रिटर्न दे दे। तो दोस्तों विश्वास मानिए आपको इसमें से दो या तीन कंपनी ऐसी मिल जाएगी कि जो एक बहुत तगड़ा रिटर्न आगे आने वाले दिनों में दे सकती है। इस पोर्टफोलियो के हिसाब से हो सकता है उसका प्राइस थोड़ा सा महंगा हो, हो सकता है उसका प्राइस कुछ सस्ते भी हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल आप देखेंगे कि इसमें सारे के सारे पेनी स्टॉक ही हैं। तो वन बाई वन स्टॉक के ऊपर आएंगे दोस्तों हम लोग और इसमें थोड़ा सा हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो जो सबसे पहला स्टॉक है दोस्तों वो है बाबा, और बाबा में इन्होंने मात्र एक ही शेयर लिया हुआ था। जब मैंने उनसे पूछा कि आपने इसमें एक ही शेयर क्यों बाय किए हुए हैं, तो उन्होंने बोला कि जस्ट सर मैं इसे थोड़ा सा, मुझे ऐसा लगा कि ये थोड़ा सा महंगा है तो मैंने एक ही शेयर इसलिए बाय किया हूं कि जब इसमें थोड़ा सा और गिरावट आ जाएगा तब इन्हीं पोर्टफोलियो में से कोई ऐसा स्टॉक जो मुझे प्रॉफिट में दिखेगा तो प्रॉफिट निकाल करके फिर मैं इसमें इन्वेस्ट करूंगा। तो यहाँ पर हम लोग बाबा को थोड़ा सा इग्नोर करते हैं और उसके बाद से दूसरा जो कंपनी आता है दोस्तों उसका नाम आपके सामने यहाँ पर दिख रहा होगा, तो उसका नाम है चेन्नई पेट्रोकेमिकल। जी हाँ दोस्तों, चेन्नई पेट्रोकेमिकल की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर मैंने जब इस कंपनी को देखने की कोशिश की दोस्तों तो विश्वास मानिए कि एक बहुत ही ज़बरदस्त मुझे ऐसा लगा है ना। तो इसका मैं आपके सामने सबसे पहले दिखा देता हूं। चेन्नई चेन्नई पेट, चेन्नई पेट्रो या चेन्नई पेट्रोलियम कॉरपोरेशन इस कंपनी का नाम है। और स्क्रीन पर भी एक बार मैच कर लेते हैं कि वाकई में यही कंपनी है कि कोई और कंपनी जिसका प्राइस यहाँ पर एक सौ सात रुपये चल रहा है और यहाँ पर एक सौ आठ। ठीक है, तो दोस्तों ये वो कंपनी है और इस कंपनी में जब मैं इसके क्वार्टर रिजल्ट पर आया दोस्तों तो क्वार्टर रिजल्ट पे मुझे ऐसा लगा कि जिस तरह से इस कंपनी ने मतलब दिसंबर 2021 वाला क्वार्टर दिया हुआ है ना, मतलब आप इससे बस कंपेयर कर लीजिए और कंपेयर करने के बाद से जब मैं इसके प्रॉफिट वाले सेक्शन पे आया, मतलब नेट प्रॉफिट बॉटम लाइन पर आया जब कंपनी के, तो कंपनी के बॉटम लाइन पर मुझे ऐसा लगा कि जब पिछले क्वार्टर में इसने मात्र पैंसठ करोड़ का प्रॉफिट किया हुआ था और इस क्वार्टर में इसने इतना तगड़ा प्रॉफिट अर्निंग किया हुआ दोस्तों, तो हम देखेंगे कि डेढ़ से दो गुना तक कंपनी में जंप हुआ है। तो क्या इसका प्राइस भी ऊपर की साइड में भागा है या प्राइस अभी भी उसी तरह से रुका हुआ है, थोड़ा सा इसके ऊपर हम लोग देखेंगे। तो दोस्तों इस कंपनी को एकदम रडार पर रखिएगा और जब आप रडार पर रखते हैं तो हो सकता है ये कंपनी आपको एक मल्टीबैगर साबित साबित हो जाए, ठीक है। तो इसमें हम लोग एक बार चार्ट पर एनालिसिस कर लेते हैं। हालांकि हम लोगों को फंडामेंटल कैसा लगा, फंडामेंटल बहुत ही तगड़ा इसका। और ये दोस्तों यहाँ पर देखिएगा ये वीकली चार्ट है, वीकली चार्ट में मैं इस कंपनी को एनालिसिस करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जब मैं एनालिसिस करने गया तो मुझे लगा कि ये कंपनी अभी भी कहीं ना कहीं एकदम साइडवेज बन करके रही हुई है, इतना भयंकर प्रॉफिट देने के बाद से। अब अगर हम इसे बाई करना चाहते हैं तो हमारे पास यही एक बहुत बड़ा सपोर्ट होगा दोस्तों। और ये कंपनी मतलब अभी भी कहीं ऊपर नहीं गई हुई, अभी भी रुकी हुई है। तो मतलब कि जिस तरह से इस कंपनी ने प्रॉफिट दिया हुआ है दोस्तों, आज कल या एक हफ्ते हो सकता है एक महीने का टाइम ले ले, लेकिन इसमें भयंकर मोमेंटम आने के चांसेस हैं। लेकिन अब हम बात करेंगे कि इसका टारगेट कहां तक जा सकता है। तो दोस्तों जब मैं इस कंपनी को जिस तरह से हम लोग देखते हैं कि वाकई में ये कंपनी महंगी हो चुकी है या अभी भी सस्ती है, तो जब मैं इसका देखा यहाँ पर फ्रेंड्स, यहाँ पर जब मैंने इसका बुक वैल्यू देखा तो मात्र बुक वैल्यू कितना है एक सौ चार रुपया और इसका करंट प्राइस एक सौ आठ। मतलब कि ये कंपनी अभी भी एक गुना ही भागी है अपनी बुक वैल्यू से। वहीं अगर हम इस कंपनी को थोड़ा सा डेप्थ की बात करें तो दस हज़ार चार सौ चौहत्तर करोड़ का डेप्थ है इस कंपनी में, लेकिन रिजर्व की बात करें तो एक हज़ार तीन सौ पचास। तो इसमें क्या हम लोग देखेंगे, रिजर्व थोड़ा सा कम है और डेप्थ थोड़ा सा ज़्यादा है। तो जैसे जैसे कंपनी का सेल बढ़ा है दोस्तों, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये कंपनी अपना डेप्थ धीरे धीरे कम कर देगा और डेप्थ जैसे ही कम करता है फ्रेंड्स, तो ये कंपनी का जो है आप यहाँ पर रिजर्व थोड़ा सा हम लोग देखेंगे, हाँ तो वही बोल रहा हूँ कि रिजर्व इसमें कम हुआ है और बोरोइंग थोड़ी सी बढ़ी हुई है, वही चीज़ है। तो जैसे जैसे बोरोइंग इसमें कम होगा फ्रेंड्स, विश्वास मानिए कि चेन्नई पेट्रोकेमिकल एक बहुत ही फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है। तो आपसे मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जब आप इस कंपनी को आपने बोले हुए कि इसके ऊपर वीडियो बनाइए तो चेन्नई पेट्रोकेमिकल एकदम बिल्कुल आप होल्ड करिए, लेकिन यहाँ पर मात्र आपके पास पंद्रह शेयर ही है। कितने शेयर हैं? एक हज़ार छः सौ, हाँ मतलब पंद्रह शेयर है और उन्होंने टी वन यहाँ पर दिख रहा हो कि मतलब एक दिन पहले उन्होंने बाई किया हुआ है। तो एकदम बिल्कुल होल्ड करिए और जैसे जैसे ये कंपनी ऊपर जाती है तो आप इसमें स्टेक अपना बढ़ाते जाइए। अब हम अपने इसमें इस पोर्टफोलियो के हिसाब से अगर दूसरे कंपनी पर आएंगे दोस्तों, तो दूसरी कंपनी में हम लोगों ने देखेंगे कि डीएनए मीडिया की बात कर रहे हैं। तो डीएनए मीडिया को जब मैंने चेक किया, इनके पास चार सौ क्वांटिटी है और नौ सौ मात्र 400 इन्वेस्ट करके 974 का ऑलमोस्ट साढ़े तीन सौ परसेंट तक का रिटर्न दे रहा है। तो मुझे जब मैं इस कंपनी को चेक करने लगा तो इस कंपनी में मुझे ऐसा लगा कि जब मैं बीएसई के वेबसाइट पर आया, बीएसई के वेबसाइट पर जब इस कंपनी को चेक किया तो ये कंपनी मुझे कहाँ पर दिखी, जीएसएम लिस्ट में दिखा। तो जीएसएम लिस्ट में तब जब दिखा मुझे तो मैंने क्या बोला, आप यहाँ पर सम, एक बार समझिएगा कि जो इन्होंने जिन्होंने मुझे ये स्क्रीनशॉट दिए हुए हैं उनको मैंने क्या बोला, आप यहाँ पर समझने की थोड़ा सा कोशिश करेंगे दोस्तों। तो देखिए मैं जब इसके स्क्रीनशॉट पे आया आता हूँ और मैं यहाँ पर समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए तो दोस्तों चार रुपया, चार सौ रुपया इन्वेस्ट करके और नौ सौ मतलब ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। तो मैंने बोला कि आप एक काम करिए, चार सौ रुपया इसमें से निकाल लीजिए और बाकी चार सौ रुपया मतलब ये हो गया मूलधन। मूलधन निकालने के बाद इस कंपनी को छोड़ दीजिए। अगर ये जीएसएम लिस्ट से खुदा ना खास्ता निकल जाए तो आपका ये मूलधन तो निकल गया, अगर नहीं निकलता तो आपका, आपके जेब से कुछ भी नहीं जाएगा, क्योंकि जीएसएम लिस्ट में आ जाता है दोस्तों तो ग्रेडेड सर्वेलेंस मेजर के लिस्ट में आ जाता है। मतलब सेबी उसको अपने सर्वेलेंस में ले लेती है और उसको वार्निंग दे देती है कि अब भी देर है कि अगर आप अपनी कम, अब देखिए ग्रेडेड जीएसएम लिस्ट में क्यों आया, क्योंकि इस कंपनी के प्रॉफिट कम थे लेकिन प्राइस आप देखेंगे दस दस परसेंट, पंद्रह पंद्रह, बीस बीस परसेंट तक कंपनियां भाग जाती है। तो वही सेबी जब जांच, जांच करती है तो उनको वो पूछती है कि भाई आपने कितना प्रॉफिट किया कि आपके चार्ट पर इस तरह से प्राइस मोमेंटम हो रहा है। अब प्रॉफिट तो आपके फंडामेंटल पे कुछ दिख ही नहीं रहा है, लेकिन आपका प्राइस क्यों भाग रहा है। तो वो कंपनी क्या करती है, उनको सस्पेंड, मतलब उनको सस्पेंस पर लेती है और उनके ऊपर एक लगा देती है सर्किट। तो उनको बोलती है कि आप एक दिन में पाँच परसेंट से ज़्यादा भाग नहीं सकते और एक दिन में पाँच परसेंट से नीचे नहीं आ सकते। क्यों? रीजन समझिए। रीजन ये कि मान लीजिए अब जब प्रॉफिट नहीं हो रहा है कंपनी में तो ऊपर क्यों जा रहा है, क्योंकि प्रमोटर कोई ना कोई ऐसा बंदा है जो उसमें गेम खेल रहा है। तो वो गेम ऐसे खेल सकता है कि प्राइस को जब ऊपर लेके जाए तो हम सोचेंगे कि अरे भाग रहा है, भाग रहा है, भाग रहा है, हमने एंट्री किया और एंट्री करने के बाद एक दिन में, दो दिन में, तीन दिन में बीस बीस परसेंट तक लेके गया और फिर ऊपर क्या करेगा, अपना पूरा का पूरा प्रॉफिट बुक कर लेगा और जो लोग रिटेल इन्वेस्टर नीचे से बाई करते चले गए वो एक ही दिन में फिर लोअर सर्किट में मार देगा। अब लोअर सर्किट में मारेगा तो किसी को निकलने के लिए चांस देगा नहीं, फिर वो lower circuit, lower circuit, lower circuit ही रहेगा। तो इस तरह से कोई भी कंपनियां बिना प्रॉफिट किए हुए अगर चार्ट के ऊपर भगा रही है, अनावश्यक मोमेंटम हो रहा है, तो से भी उनको पकड़ करके सबसे पहले एएसएम लिस्ट में डालती है और एएसएम लिस्ट पर फिर उसकी चेकिंग की जाती है। एएसएम लिस्ट के स्टेज फोर होते हैं, चार स्टेज जब क्रॉस हो जाते हैं तो उसको डाल दिया जाता है जीएसएम लिस्ट में। जीएसएम लिस्ट में इस कंपनी को पूरी की पूरी वार्निंग दे दी जाती है कि भाई अब तेरा काम हो चुका है, तो उसे किसी भी, किसी भी दिन बीएससी या एनएससी से टर्मिनेट कर दिया जाएगा, निकाल दिया जाएगा। और आप देखे होंगे बहुत सारे ऐसे कमेंट आते हैं कि मेरे पास ये स्टॉक पड़े थे, अब पोर्टफोलियो में नहीं दिख रहा है तो क्या करूं, तो वही रीजन होता है। तो उसका भी अगर कोई जीएसएम में आपने बहुत ज़्यादा पैसे लगा करके रखे हुए हैं और आपके पोर्टफोलियो में नहीं दिख रहा है तो उसे भी, उस पैसे को भी निकालने के लिए सेबी ने बनाए हुए हैं रास्ते। उसके लिए क्या होता है दोस्तों कि उसके लिए एक एग्जिट विंडो का सहारा लिया जाता है। एग्जिट विंडो मतलब कि आपने जो शेयर बाई किए हुए हैं उसे एक फेयर वैल्यू या बुक वैल्यू के हिसाब से, ये बुक वैल्यू से अगर नीचे आपने बाई किया हुआ तो बुक वैल्यू के हिसाब से अगर वो कंपनी का, का प्रमोटर को आपको बेचना होगा एग्जिट विंडो का सहारा लेकर के, ठीक है। एग्जिट विंडो के सहारा से लेकर के अगर आप ने बुक वैल्यू से अगर नीचे खरीद करके रखे हुए हैं तो वो बुक वैल्यू के हिसाब से आपको क्या करेगा, रिटर्न करेगा, तो वहां पर भी आपको प्रॉफिट मिलने के चांसेस हैं। लेकिन अगर आपने बुक वैल्यू से बहुत ऊपर लिए हुए हैं तो वो अपने बुक वैल्यू या एक यूं कहें जब कंपनी का फंडामेंटल पूरा खराब हो जाता है तो उसका एक फेयर वैल्यू निकाला जाता है, ठीक है, उसका एक फेयर वैल्यू निकाला जाता है। तो उस फेयर वैल्यू के हिसाब से भी अगर आपका प्राइस आपने ऊपर लिए हुए हैं तब आपको लॉस होगा, अगर उस फेयर वैल्यू के नीचे लिए हुए हैं तो भी कंपनी आपको फेयर वैल्यू के हिसाब से ही रिटर्न देगी, तो नीचे लिए हुए हैं तो वहां पर आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो मैंने यहाँ पर कुल मिला जुला करके ये बोल दिया कि डीएनए मीडिया का 400 निकाल लीजिए, बाकी के प्रॉफिट छोड़ दीजिए। वो अगर आगे आने वाले दिनों में कुछ हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो भी आपके लिए ठीक है। तो आइए दोस्तों अब हम नेक्स्ट कंपनी के ऊपर चलेंगे और नेक्स्ट कंपनी जो है इसमें ये है लग्नम, ठीक है। अब हम अगर लग्नम की बात करें तो उनके पास मात्र एक ही शेयर है, तो इनसे भी ये भी पूछा गया कि आपने यहाँ पर इस शेयर को क्यों लिया, तो इन्होंने बताया जवाब में कि इसका क्वार्टर रिजल्ट बहुत ही तगड़ा आया हुआ है। तो क्वार्टर रिजल्ट तगड़ा आया है तो ऐसा नहीं कि क्वार्टर रिजल्ट आ गया तो उसी दिन से प्राइस रॉकेट बन जाएगा। तो इसलिए इन्होंने क्या किया, बस एक शेयर यहाँ पर बाई किया। जैसा कि मैं बोलते रहता हूँ कि किसी भी शेयर का कोई भी न्यूज आए तो सबसे पहले अगर आपको 100 शेयर लेना है तो सबसे पहले क्या करना है आपको, बस 25 शेयर ही फंडामेंटल में डालिए, I mean portfolio में डालिए। और 25 शेयर के बाद से अगर खुदा ना खास्ता देखिए लग्न में अगर आई मीन उसका क्वार्टर रिजल्ट बहुत बढ़िया आया और यहाँ पर उन्होंने दबा करके पैसे डाल दिए होते तो क्या होता, यहाँ पर देख रहे हैं माइनस पंद्रह परसेंट का रिटर्न दे रहा है। तो इसे कहते हैं होशियारी। तो उन्होंने क्या किया, मात्र एक शेयर लेकर के इसे टेस्ट पर रख दिए और इसको थोड़ा सा इंतजार करेंगे, जब प्राइस थोड़ा सा और नीचे हो जाएगा डाउन में तो यहाँ से फिर इसी में से, क्योंकि क्योंकि इनका इन्वेस्टेड मनी देख सकते हैं आप, यहाँ पर आपको दिखा रहा है कि बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन फिर भी जितना है बहुत बढ़िया दोस्तों, सेवेंटी नाइन अराउंड अस्सी हज़ार का है, मतलब अस्सी के का एक पोर्टफोलियो है और पोर्टफोलियो ने इन्होंने बहुत अच्छा तरह से सजाया हुआ है। आप यहाँ पर, मैं थोड़ा सा नीचे आऊँगा तो आज के डेट में पोर्टफोलियो में 2135 रुपए का जो है प्रॉफिट मतलब गेन हुआ है आज की डेट में। कुछ ऐसे स्टॉक है जो भागे हुए हैं, हालांकि अभी पोर्टफोलियो में प्रॉफिट नहीं दिखा रहा है, रिसेंटली इन्होंने प्रॉफिट I mean portfolio बनाया हुआ है। तो अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट कंपनी के ऊपर, लग्नम को, तो, तो टेस्टिंग मोड पर है इनका। और बात करें लुहारिका, तो लुहारिका दोस्तों उन्होंने बताया कि जैसे ही आपने वीडियो पोस्ट किए थे सर, पोस्ट करने के बाद से अगले दिन उसका जो है, अगले दिन, अगले दिन वो क्या हुआ था, लोअर सर्किट लग गया था। और लोअर सर्किट लग गया था तो उन्होंने बताया कि जैसे ही जिस तरह से आपने लुहारिका का फंडामेंटल देखे थे, तो फंडामेंटल मुझे इतना तगड़ा लगा कि मैंने ये नहीं देखा कि वो नीचे जा रहा है या ऊपर जा रहा है, लोअर सर्किट में था और मैंने उसमें उन्नीस हज़ार का इन्वेस्ट कर दिया और मुझे अराउंड साढ़े पाँच परसेंट, सवा पाँच परसेंट तक का यहाँ पर रिटर्न ये देख सकते हैं, और सवा पाँच परसेंट तक का रिटर्न मिल रहा है। क्योंकि लुहारिका का फंडामेंटल जो अगर आपने अभी तक नहीं देखे तो पिछले दो तीन वीडियो को छोड़ करके आप देखेंगे तो आपको ये कंपनी मिल जाएगी, जिसका वर्ल्डी पर्सनल लेकर के आया था और बताया भी था। तो यहाँ पर उन्होंने बाई किया और एक अच्छा खासा प्रॉफिट चल रहा है। तो लुहारिका एक मल्टीबैगर स्टॉक साबित हो सकता है, इसको अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर लीजिए। अब हम आते हैं और आ, आ, आपको बता रहा हूँ कि अगर आप मुझे यहाँ पर देख रहे हैं तो एकदम बिल्कुल इस कंपनी को होल्ड करिए लॉन्ग टर्म के लिए। अब हम आते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर है महा कॉर्पोरेशन की अगर बात करें तो उन्होंने एक ही शेयर लिया हुआ है, तो ये टेस्टिंग मोड पर है, तो इसे हमें इग्नोर करना है। और बात करें एम एफ एल इंडिया को, जब मैंने पूछा कि आपने अभी बस हंड्रेड शेयर ही बाई किए हुए हैं तो एम एफ एल इंडिया को क्यों बाई किया हुआ है, तो उन्होंने बोला कि sir M F L India को तो मैं चाहूँ बहुत ज़्यादा बाई कर सकता हूँ, लेकिन वो जिस तरह से गिर रहा है तो मैं हंड्रेड शेयर बस टेस्टिंग के लिए रखा हूँ। और क्योंकि एम एफ एल इंडिया की अगर हम बात करें तो जैसा कि चलिए एम एफ एल इंडिया को एक बार देख लेते हैं। M F L, M F L, M F L India पे उन्होंने बताया कि देखिए सर आ, इसको इसलिए मैंने कम शेयर लिया क्योंकि यहाँ पर उसके रिजर्व कुछ अच्छे नहीं लगे और बुक वैल्यू की बात करें तो माइनस में है, करंट प्राइस की बात करें तो दो अड़सठ की है, और यहाँ पर अगर प्लेजिंग की बात करें तो प्लेजिंग तो है नहीं, प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक भी कम है, इसलिए उन्होंने जो है आ, कम लिए। तो इसे कहते हैं आ, बहुत बढ़िया जो है आ, स्टॉक में जिस तरह से पोर्टफोलियो में स्टॉक को रखना चाहिए वो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से काम किया हुआ है। तो अगर हंड्रेड शेयर पर अगर एम एफ एल इंडिया ऊपर जाए या नीचे जाए तो यहाँ पर उनका ज़्यादा से ज़्यादा जो लॉस होगा वो दो सौ इकतालीस रुपये ही होगा। और अगर ये ऊपर मान लीजिए कल के दिन मल्टीबैगर बन जाए, किसे क्या पता है, तो दो सौ चालीस के कुछ दो हज़ार भी बन सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं पीएफएस, तो पीएफएस की बात करें तो पीएफएस का एक बार हम लोग फटाफट फंडामेंटल देख लेते हैं। ये भी एक पेनी स्टॉक ही है। और पीएफएस की अगर हम बात करें, PFS, PFS India finance limited, तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, पीएफएस की अगर हम बात करें, इस कं-, इस कंपनी को थोड़ा सा वैल्यूएट करने की कोशिश करें तो बुक वैल्यू चौंतीस रुपये है और करंट प्राइस इसका उन्नीस रुपये है। वहीं प्लेजिंग की बात करें, प्लेजिंग है नहीं, प्रमोटर होल्डिंग के स्टेक की बात करें पैंसठ परसेंट तक का है। और बात करें इसमें डेट, डेट ज़्यादा है दोस्तों, और रिजर्व की बात करें तो रिजर्व कम है, इसे हम लोग एज अ डेप्ट फ्री नहीं कर सकते हैं। और स्टॉक पी अभी उन्नीस है और मार्केट कैप एक हज़ार दो सौ पैंसठ। तो इस लिहाज से यहाँ पर बाई किया गया है कि अगर चौंतीस रुपये पर इस कंपनी का प्राइस आता है तो ये कंपनी आगे आने वाले दिनों में एक अच्छा खासा रिटर्न दे सकती है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगा कि अगर हम बैलेंस शीट पर आते हैं तो बैलेंस शीट पर भी सब कुछ ठीक ठाक ही चल रहा है और कंपनी में कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो रिजर्व धीरे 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 यहाँ पर बढ़ रहा है। और बोरोइंग की बात करें तो बोरोइंग इस कंपनी में धीरे धीरे आप यहाँ पर देखेंगे पिछले क्वार्टर में नौ हज़ार बोरोइंग था, यहाँ पर बोरोइंग कम हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर आप शेयर कैपिटल देखेंगे तो शेयर कैपिटल भी ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा शेयर कैपिटल बढ़ा हुआ है, लेकिन कोई चिंता वाली, I mean reserve की बात करें, सॉरी सॉरी यहाँ पर रिजर्व की बात करें तो रिजर्व यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, तो ये बढ़िया है। सिग्नल क्या, क्या दिखा रहा है कि रिजर्व बढ़ रहा है और बोरोइंग कम हो रही है, तो ये दोनों ठीक है। तो इस लिहाज से इन्होंने लिया हुआ था और कहीं ना कहीं मैंने भी इस कंपनी को एक बार आ, शायद फंडामेंटल देखा हुआ था। तो हम यहाँ पर एम एफ एल की सॉरी पीटीसी की हम लोग बात कर रहे थे, तो पीटीसी का एक बार चार्ट देख लेते हैं और चार्ट पे ये कंपनी क्या कर रही है। और जी हाँ दोस्तों, अगर मैं वीकली चार्ट पर 94, ये दूसरा हो गया शायद पीटीसी इंडिया, तो पीटीसी इंडिया मुझे यहाँ पर इस तरह से टाइप करना पड़ेगा, एक मिनट दीजिएगा। पीटीसी बहुत ज़्यादा है, PTC I L N, oh my God, बहुत सारी पीटीसी है, एक मिनट दीजिएगा friends. PTC I N D I, PTC तो एक ही दिख रहा है, 94। रुकिए फ्रेंड्स, यहाँ पर थोड़ा सा देखना पड़ेगा। PTC India finance finance services copy, और मैं यहाँ पर अगर पेस्ट मारता हूँ, पीएफएस है क्या? नहीं, पीएफएस हाँ तो दोस्तों एक्चुअली माफ़ कीजिएगा, देखिए पीटीसी इंडिया फाइनेंस सर्विस इसका नाम है, लेकिन इसका अगर हम लोग शॉर्ट में सर्च करेंगे तो पीएफएस से इसको टाइप करना पड़ेगा, सॉरी इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ। और चलिए इसके हम लोग चार्ट पर आ जाते हैं और यहाँ पर आगे चार्ट पर। तो दोस्तों चार्ट पे हमें यही दिख रहा है कि कहीं ना कहीं ये कंपनी एक बार साइड जोन में रह चुकी है और यहाँ पर एक अच्छा खासा ब्रेकआउट भी होता। ब्रेकआउट होने के बाद से पता नहीं इस कंपनी में क्या हुआ कि सडनली नीचे आ गई। तो इसमें मैं यही कहूँगा कि ये एक ऐसा जोन है जहाँ पर अभी तक ब्रेकआउट नहीं, मतलब नीचे की साइड में ब्रेक नहीं किया है। मतलब अठारह रुपये के पास ये कंपनी यहाँ पर कहीं ना कहीं पंद्रह सोलह सत्तर रुपये के पास सपोर्ट ले रही है और ऊपर के साइड में या इस जोन को ये ब्रेक नहीं कर पा रही है। तो जिस दिन इसको ब्रेक किया दोस्तों उस दिन एक अच्छा खासा प्रॉफिट देगा। तो इस कंपनी में मुझे ऐसा लगता है कि आप एकदम से जुड़े रहना है, निकलना नहीं है, ठीक है। तो अब हम अपने नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं और लोहारिका महा कॉरपोरेशन की बात करें तो महा कॉरपोरेशन ठीक है, यहाँ पर ये कंपनी भी ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा। विकास लाइफ की बात करें तो विकास लाइफ में इन्होंने छः हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये का इन्वेस्ट किया है और ऑलमोस्ट तेरह परसेंट का रिटर्न चल रहा है। तो ये कंपनी विकास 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 इको है। जी हाँ दोस्तों, विकास इको के तो इस कंपनी को भी एकदम फोकस रखिएगा। विकास लाइफ की बात करें तो इस विकास लाइफ में मात्र एक शेयर है इनके पास और विकास तो इसको अभी वॉच लिस्ट में मतलब इसको यहाँ पर अगर हम बात करें तो विकास वास्प और विकास लाइफ मात्र इन दोनों में इन्होंने दो दो शेयर लिया हुआ है। और जब मैंने इनसे पूछा कि मात्र एक एक शेयर आपने इन दोनों कंपनियों में क्यों लिए हुए हैं, तो उन्होंने बोला कि मुझे ऐसा लगता है ये कि कंपनी थोड़ी सी महंगी हो गई है और इसीलिए मैंने एक एक शेयर बाई कर लिया कि जब ये थोड़ी और नीचे आ जाएगी तब हम इसमें फिर से उठा लेंगे। और जबकि इनका बजट इतना है तो इसमें से किसी न किसी कंपनी का प्रॉफिट बुक करके फिर इसमें पैसे डाल सकते हैं। तो ये दोनों टेस्ट लेवल पर अभी इन्होंने रखा हुआ है। तो दोस्तों इसी के साथ लेता हूँ विदा। अगर आपको ये पोर्टफोलियो रिवीजन अच्छा लगे तो अगर अगर आप भी चाहते हैं कोई ऐसा पोर्टफोलियो हो जिसे देखना चाहिए तो मैं आपका भी पोर्टफोलियो यूट्यूब के माध्यम से देख सकता हूं। आप टेलीग्राम पर आकर के एक बार स्क्रीनशॉट मुझे दे दीजिएगा, मुझे टाइम मिला तो पक्का मैं आपका पोर्टफोलियो देखूंगा दोस्तों। तो लेता हूँ विदा। जय हिंद फ्रेंड्स, प्लीज़ लाइक कीजिएगा ज़रूर।